देरादून में आज सुबह से ही, इनफेक्ट कल राच से ही काफी जादा रफ वेदर हो रखा है, काफी आंधी तूफान साया हुआ है, बारिश भी बहुत हो रही है राच से, तो मैंने सोचा इस टाइम का यूटिलाइजेशन करूँ और मैं अपने लिविंग रूम को अच् चेंच करूँ, फरनीचर को मूव करूँ, आटिफेक्ट से हाँ मूव कर सकूँ, जिससे कि उसका जो लुक है वो इकदम फ्रेश और नया लगे और एक रिफ्रेशिंग सी फीलिंग आया लिविंग रूम में, तो उसके लिए मैं सबसे पहले जो एक्जिस्टिंग लिविं इरिए जो फरनिचर के नीचे दवे रह जाते हैं और उसकी इतनी अच्छे से खिलीनिंग नहीं हो पाती, तो जब हम फरनीचर को यहां वहां मूव करते हैं, तो ना सिफ उसका लुक का नया आता है, वहां की क्लीनिग भी बहुत अच्छे से हो जाती है कर दो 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 П brilliant कर दो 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 कर अ dispersा स्ट करोेया सिनः भान शचैति इन साहति जोसरी आहीत प्रइटान. कर दो कर दो कर दो दोस्तो मेरा ये पहला अटेंट था एक क्लीनिंग व्लॉक बनाने का उमीद करती हूँ कि आपको थोड़ा पसंद आया होगा अगर आपको ये थोड़ा भी अच्छा लगा है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मेरा जो नेक्स वीडियो है वो अन्बॉक्सिंग है एक ऐसी मशीन का जो हम अपने घर में अपनी हेल्प के लिए मैंने ली है जिसके बारे में मैं सारी डीटेल्स आपके साथ जल्दी ही शेयर करूंगी सी यू सून ब बाइ